हलो बच्चो नव भारती परिवार में आपका स्वागत है आज हम पढ़ेंगे क्लास 12 कक्षा 12 का विशय पॉलिटिकल साइंस राजनिती विज्ञान और राजनिती विज्ञान के आपकी जो पुस्तक है खंड ए जिसका नाम है राजनिती विज्ञान की मूल अवधारनाय और उस बुक की एकाई 3 राजनिती विचारधाराय का अध्याय पहला जिसका नाम है उदारवाद बच्चो इस पार्ट के कुछ टॉपिक्स हम पार्ट 1 में पढ़ेंगे और जो कुछ टॉपिक्स बचेंगे वो हम पार्ट 2 में पढ़ेंगे तो चलिए शुरू करते हैं हमारा पार्ट उदारवाद सबसे पहले हम देखेंगे कि उदारवाद की व्योत्पत्ति कहां से हुई है और कैसे हुई है उदारवाद अंग्रेजी के लिबेरिजम शब्द का हिंदी रुपांत्रन है यानि कि उदारवाद को इंग्लिश में क्या बोलते हैं लिबेरिजम बोलत गतिशील तथा इस्थिती वादी पूंजी वादी वेवस्ता की समर्थक है यानि कि उसका समर्थन करती है गरीब विरोधी अन्याई अन्यतिक अमान विये अवधार्णा थी अब हम देखेंगे कि उधार्ण का अर्थ क्या होता है तो उधार्ण का अर्थ ऐसे नियंत्रन में धील देना या उन्हें हटा देना जिससे आर्थिक विकास को बढ़ावा मिले यानि ऐसे प्रतिबंदों को ऐसी रोकों को हटा देना जिससे क्या हो आर्थिक विकास को प्रशाशनिक नियंत्रनों प्रिक्रियाओं आदी को समाफ्त किया जाता है या उनमें शेतिक्ता दी जाती है यानि उदारी करन का आर्थ क्या होता है कि ऐसे पृति बंदों को ऐसी रोकों को हटा दिया जाए जिससे की आर्थिक विकास को बढ़ावा मिले और मतलब क्या होत है इसमें कौन-कौन सी बादा होती है जिनको हटाना पड़ता है या हटाना चाहिए आर्थिक नितिया और नियम होते हैं या प्रशाशनिक नियंत्रन होते हैं पहले क्या होता था कि जैसे क्या कोई विदेश में आयत्मियाद करते थे वस्तनी वस्ती वस्तोक खरीते मेंज़नी बेचते थे तो क्या होता था बहुत बहुत ट्र क्रार TH अब हम देखेंगे पर उदारवाद का उद्य कब हुआ और इसका विकास कैसे हुआ लॉक बेंथम वे एडम स्मित की रचनाओं में उदारवाद की जलक मिलती है तब इसका रूप नकारत्मक था और इसे व्यक्तिवाद वे सास्त्रिय उदारवाद की रूप में जाना जाता है उननीसवी शताबदी में जॉन स्टुवर्ट मिलने इसे सकारात्मक रूप प्रदान किया तब राज्य को आफशक ब्राइस समझने की बजाए एक सकारात्मक अच्छा ही समझा जाने लगा तता अन्यंत्रित व्यक्तिक स्वतंत्रता की व्यवस्था के लिए खत्रा समस्ते हुए व्यक्ति की गत्यविद्यों पर उच्छित प्रतिबंद लगाये जाने लगे बीसवी सताबदी में लॉस्की और मेकाईवर ने इन्हें नए रूप में पेश किया अब राज ये एक अच्छी तता आफशक संस्ता मानी जाने लगी और कानून व्यक्तिकी स्वतंत्रता का रक्षक समझा जाने लगा बीसवी सताबदी के उत्रार्द में माक्सवाद की बढ़ती लोक प्रियता से बेभीत होकर पुने व्यक्तिकी स्वायत्ता की और जुकता हुआ राज के कार्यों को सीमित करने का समर्थन करने लगा उदारवाद व्यक्ति प्रेमी विचारधारा है जो व्यक्तिकी स्वतंत्रता और अधिकारों पर बल देती है यह राज को साधन और व्यक्ति के साध्य मानता है यह रूडिवादिता वे परंपरागत के स्थान पर सभी शेत्रों में सुधारों और उधारी करन का पक्षों लेता है सविधानवाद, विदीका, शासन, विकेंद्री करन यानि कि शासन किसी एक व्यक्ति के हाथ में ना हो मतलब हो है अलग-अलग सोपान श्रंगला में विकेंद्री तो सतंत्र चुनावे न्याय वेवस्था लोगतांत्रिक परणाली, अधिकारो सतंत्र चुनावे न्याय कि वेवस्था आदी उदारवादी विचारधाराओं के कुछ अन्या लक्षन है अब हम देखेंगे कि उदारवाद की प्रकर्ती उसका नेचर कैसा होता है उदारवाद के प्रकर्ती उसके उदेवे विकास के चन्नों से जुड़ी हुई है यानि कि उदारवाद की प्रकर्ती होती है उसका नेचर जो होता है वे उसके उदेवे विकास के चन्नों से जुड़ी हुई है यानि कि पहले थोड़ा कम उदारी करन हुआ, फिर जादा हुआ, फिर थोड़ा और कम हुआ, फिर बिल्कुल जादा हो गया, और अंति में क्या हुआ, बहुत महत पुन उद्योगों और बहुत महत पुन आयात निर्यात पर भी कर रखे गए, बाकी पर उन्हें समाप्त कर द था शंसता बताने का प्रयत्न किया था उधारवाज व्यक्ति से जुड़ी विचारधारा है जैनी ये व्यक्ति से जुड़ी विचारधारा है 1779 की फ्रांसिसी क्रांटी ने पंश्युमी समाज को स्वतंत्रता, स्रीडयम, समानता, एक्वलुटी, बंदुट्व के विचार देखकर मध्य योगिन निरंकुष शाषन को त्याग दिया था यानी जिस पर कोई अंकुष ना हो उसे कहते हैं निरंकुष उदारवाद स्वतंतरता से जुड़ी विचारधारा है अमेरिकी स्वतंतरता संग्राम तता बाद के अमेरिकी सविधानने व्यक्ति के अधिकारों की आवाज उठाई थी उदारवाद व्यक्तियों के अधिकारों से जुड़ी विचार धारा है उदारवाद निरंकुषवाद के विरुद सविदानवाद पर बल देता है यानि कि निरंकुषवाद को बुरा बताता है और सविदानवाद को अच्छा बताता है अब हम देखेंगे कि उदारवाद के दो रूप है और वो कौन-कौन से रूप है तो उदारवाद के दो रूप है पहला है परमपरागत या सास्त्री उदारवाद और दूसरा है आधुनिक उदारवाद अब हम देखेंगे कि परमपरागत उदारवाद या सास्त्री उदारवाद क्या होता है परमपरागत उदारवादी सिद्धान्त धर्म को वेक्ति का आंत्रिक और निजी मामला मानता है और जो परमपरागत जो उदारवाद है वो उदारवादी सिद्धान्त धर्म को क्या मा देता है सुमित राज्यों के अस्तितु को स्विकार कर उसका समर्थन करता है समाजिक पृतिमान में एक्ता की बात करता है कालांतर में उधारवाद एवं करांतिकारी विचारधारा ना होकर एक वर्ग विशेश की विचारधारा बन जाती है यह रूप निजी संपति का समर् इसी उदारवाद, समर्तित पुन्जीवादी विवस्ता के विरोध में, वेग्यानिक माक्सवादी एक्रांती की चुरुआत होती है। मानविय जीवन में असमानता को मिटा कर समानता लाने के लिए शंगर्स की बात माक्स करता है जिसके फलसरोप उदारवाद अपना स्वरूब बदल देता है अब देखेंगे हमकी आदूनिक उदारवाद क्या होता है उदारवाद के दोरूप हमने देखें पहला है परंपरागत और दूसरा है आदूनिक उदारवाद तो परंपरागत या सास्त्री उदारवाद हम देख चुके हैं अब हम देखेंगे आदूनिक उदारवाद यह सिद्दान्थ लोग कल्यानकारी राज्य का समर्थन करता है निजी संपती पर अंकुष लगाने वे पूंजी पतियों पर करकी वकालत की जाती है यानि कि जो होता है आदुनिक उदारवाद क्या होता है ये सामेबाद पर जोड देता है और निजी संपती पर अंकुष लगाने वे पूंजी वादियों पर करकी वकालत की जाती है लोग के पश्चात बेंथम, टॉमस पेन, मंटेस्क्यू तता कई विचारकों ने उदारवादी दर्शन को आगे बढ़ाया है यानि लिबरेरिजम की अवधार्ना की चर्चा किया है उन्होंने भी और उन्होंने न केवज शक्ती विवेकशीलता, तर्कशीलता और योगटा पर पक्का विश्वास अभिवेक्टिया किया है बल्कि व्यक्ति के कार्यों में शाषन हस्त शेप न करे इस पर भी जोर दिया है उदारवादी दर्शन के फलसरोफी अमेरिका की सतंतुरता की घोशना 1786 वे फ्रांस में 1789 हिस्वी में मानव अधिकारों की घोशना हुई 17-18 शताबजी के उदारवाद को परंपागरत या सास्त्रिय या उदान्त उदारवाद भी कहा जाता है यह उदारवाद नकारात्मक चरित्र का था इस उदारवाद को मानव प्रितिष्ठा अतरक शिलता स्वतंतृता दता मानव के वेक्तित्वाद पर बल देने के बाद जुद इसका मौलिक चरित्र नकारात्मक था बच्चो इस पार्ट के यानि की उदारवाद जो आपका अध्याय है उसके कुछ टॉपिक्स हम पार्ट वन में पढ़ चुके हैं अब इसके जो टॉपिक्स बच गए हैं वो हम पार्ट टू में पढ़ेंगे तब तक के लिए थांक्यू सो मच